शुरू करते हैं अब हम लोग मिसलेनियस एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 4। क्या कह रहा है कि the houses of row are numbered consecutively from 1 to 49। इतना का पहले मतलब समझिए, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है ना उसमें वर्ड्स में ही दिक्कत होता है। अगर आप इसके लैंग्वेज को समझ गए तो ये क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। यानी कि इसके वर्ड्स को समझना ज़्यादा ज़रूरी है रादर देन कि बनाना, क्योंकि बना देंगे आपको समझ में नहीं आएगा तो कोई बात ही नहीं हुआ है ना, समझ में आना चाहिए। तो इसीलिए सबसे पहले हम बारी बारी से क्वेश्चन को तोड़ के आपको समझा दे रहे हैं ताकि बिल्कुल जो है कॉन्सेप्ट जो है अंदर तक चला जाए। क्या कह रहा है कि the houses of row are numbered consecutively from 1 to 49। जो घरें हैं एक रो में, रो का जो एक घर है, मान लीजिए कि एक रो में कोई घर है इस तरह से, उस पे जो नंबर लिखा गया है, उस हाउसेस पे जो नंबर लिखा गया है वो क्या लिखा हुआ है, 1 लिखा हुआ है, 2 लिखा हुआ है, 3 लिखा हुआ है, 4 लिखा हुआ है, ऐसे करके कितना तक नंबर लिखा गया है, 49 तक। हर घर पे एक नंबर लिखा हुआ है, 1 2 3 4 5 ऐसे करके। फिर कह रहा है कि so that there is a value of x, so that there is a value of x, मतलब ये प्रूफ करो कि x का माने एक वैल्यू होगा x, एक वैल्यू होगा x such that the sum of the numbers of the houses preceding the house numbered x is equal to the sum of the numbers of the houses following it. Find the value of x. देखो यही के बाद जो है ना वर्ड्स जो है समझ में आना बंद हो जाता है। यहाँ के बाद समझ लो। देखो फिर से हम समझा रहे हैं, so that there is a value of x, मतलब क्या हुआ कि ये बात प्रूफ करो कि एक वैल्यू x मिलेगा हमको। कैसा वैल्यू x मिलेगा, तो सच that ऐसा मिलेगा कि the sum of numbers of the houses preceding the house numbered x, house number x, यानी कि जो हाउस नंबर्ड कहीं ना कहीं बीच में x लिखा हुआ होगा कोई हाउस पे, क्योंकि हम बीच में ही कहीं ना कहीं वो x है जिसके ऊपर, जिस हाउस के ऊपर x लिखा हुआ है, ठीक है। तो बोल रहा है कि एक हाउस नंबर जरूर ऐसा होगा जिसके ऊपर x लिखा होगा, उसके पहले का जो हाउस नंबर का सम है वो जो है बराबर है इस हाउस नंबर को फॉलो करने वाला जो हाउस नंबर का सम है वो। मतलब ये जो x number का एक हाउस हो गया, देखो the house क्या लिखा है, such that the sum of numbers of the houses, the sum of the numbers of the houses, houses के नंबर्स का sum preceding the house numbered x, हाउस नंबर जो x लिखा हुआ है उसको प्रेसीडिंग करने वाले, प्रेसीडिंग का मतलब उसके पीछे रहने वाले, उससे कम होने वाले जो हाउस है उस पर जो नंबर लिखा हुआ है वो सारे हाउस नंबर का जो सम है is equal to the sum of the numbers of the houses following it. बोला कि sum of the numbers of the houses, उन हाउसेस के नंबर्स के सम का जो इस हाउस नंबर को फॉलो कर रहा है। फॉलो करना का मतलब ये जो हाउस नंबर है इसके आगे ये सारा, ठीक है ना, यानी कि इसको फॉलो करने वाले। तो यानी कि हमसे क्या कह रहा है कि चलो बताओ, अगर कोई बीच में हाउस नंबर x है तो अब तो तुम देख रहे हो ना कि अगला जो है 1 बढ़ रहा है, 2, 2 के बाद 3, 3 के बाद 4, तो हम बोलेंगे 4 के बाद वाला हाउस नंबर क्या होगा, 5, 5 के बाद वाला 6। उसी तरह के एक हाउस अगर x है तो उसके पहले वाला जो हाउस नंबर होगा वो क्या होगा, x minus 1, उसके पहले वाला क्या होगा, x minus 2, है ना, इसके बाद वाला क्या होगा, x plus 1, इसके बाद वाला क्या होगा, x plus 2। इसी तरह से डॉट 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 करके हम 49 तक पहुंचे होंगे। तो इन्होंने बोला कि जो हाउस नंबर x है उसके पहले वाला जो हाउस नंबर है उनका सम, तो हम उसको क्या लिखेंगे। अब जैसे यहाँ पे हम बोलेंगे कि कितने टर्म्स है x के पहले पहले, ये भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि उनका सम लेना है, माने कि हमको इन सब का सम को लिखना है कि वो इन सब के सम के बराबर होगा। यही क्वेश्चन है। इस x के प्रेसेडिंग करने वाले जो हाउस नंबर है उसका सम जो इक्वल है इस नंबर को फॉलो करने वाले जितने भी हाउस नंबर है उनके सम के, यही बात लिखना है। मतलब इसका सम और इसका सम बराबर होगा। तो इसके सम को हम क्या नोटेशन देंगे, देखो यहाँ पे हम यहाँ पे नोटेशन दे सकते हैं कि ये जो 3 लिखा हुआ है तो S3 होगा यहाँ तक का सम, अगर 4 लिखा हुआ है तो ये S4 होगा, अगर 2 लिखा हुआ है तो S2 होगा यहाँ तक का सम, और S1 लिखा है क्यों, क्योंकि 1 2 3 4 5 लगातार है। तो अगर 1 2 3 4 5 लगातार है तो हम कह सकते हैं कि यहाँ तक में 4 गो टर्म है, 1 2 3 4 गो, और 3 तक में 3 गो टर्म है, तो x तक में क्या होगा, SX, तो यानी कि x minus 1 ही टर्म तक जोड़ रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो सम है उसको लिखेंगे हम लोग x minus 1। अब पूरा जो सम होगा, अगर मान लो कि 1 से लेके 49 तक जोड़ दिए तो वो सम होगा 1 से लेके 49 तक का S49, क्योंकि S49 क्या रिप्रेजेंट करता है, sum of first 49 term, शुरुआत से लेके 49 टर्म तक, बीच से नहीं, शुरू से लेके 49 तक के सम को रिप्रेजेंट करता है। और S x minus 1 किसको रिप्रेजेंट करता है, तो शुरुआत से लेके x minus 1 तक। तो हमको जो बराबर करना है इसका सम ना बराबर करना है इसके, तो इसका तो कोई फार्मूला नहीं होगा क्योंकि ये बीच से सम है, इसका पहला टर्म x plus 1 है, तो क्यों नहीं हम इसको कह देते हैं ऐसे कि पूरे हाउस नंबर के सम में से, सुनना ध्यान से, पूरे हाउस नंबर के सम में से अगर हम x तक के हाउस नंबर के सम को जोड़ के घटा दें तो वो बचेगा। मतलब हम कह दें कि अगर ये बराबर करना है तो इसमें से तुम एस एक्स घटा दो। एस एक्स क्या होगा पहले ये समझ लो कि एक्स एक्स का रिप्रेजेंट करता है sum of first x terms, sum of first x terms of this AP, this AP यही रिप्रेजेंट करता है। शुरुआत से लेके जो x तक का घर है उनके सम को एस एक्स रिप्रेजेंट करेगा। तो सोचो कि अगर शुरुआत से लेके x के घर तक का सम को अगर जोड़ दिए तो पूरा यहाँ से यहाँ तक का सम मिला, आज शुरू से लेके 49 तक जोड़ दिए तो 49 मिला। तो 49 तक के सम में यहाँ तक का सम को हटा दिया जाए तो यही तक का ना सम बचेगा। कहाँ तक का? यहाँ तक का नहीं, यहाँ तक का, यहाँ तक का, x तक का हम लिखे हैं तो ये बचेगा भाई। मैंने जो कह रहा है बराबर कह रहा है कि ये दोनों बराबर है, वो चीज़ हम कह रहे हैं कि ये जो सम है उधर वाले के सम के बराबर था, ठीक है ना। तो इसीलिए हम ये कहानी लिखें। अब देखो यहाँ पे बोला है कि x जरूर ऐसा होगा, ये जरूरी नहीं है कि हर क्वेश्चन में ये x बीच में मिल ही जाएगा ऐसा, जिसके पहले का जो हाउस नंबर का सम है और इसके बाद वाले हाउस नंबर का सम है वो बराबर होगा, ये किसी किसी क्वेश्चन में ही होगा। इसीलिए हमें बोला है कि आप ये प्रूफ करो कि x ऐसा मिलेगा, so that there is a value of x, x का एक वैल्यू मिलेगा। ओके, तो चलिए अब इसके सम को क्या लिखेंगे, पहले इसके सम को क्या लिखेंगे, तो याद करो कि अगर तुम्हारे पास SN हुआ करता था तो आप क्या लिखते थे, n/2 और ब्रैकेट में 2a plus 2a plus n minus 1 into d लिखते थे, या फिर एक और सम लिखते थे n/2 into first term plus last term. तो अगर हम बोले कि s x minus 1 निकालना है तो दोनों फार्मूला लगा सकते हो, क्योंकि x x minus 1 तक के सम में पहला टर्म और लास्ट टर्म दोनों मालूम है और n भी मालूम है, तो वही लिख लो, वो ज़्यादा आसान रहेगा, ठीक है ना। तो हम वो ये वाला फार्मूला लिखेंगे आपका n/2 और first term plus last term, first term plus last term, ये वाला फार्मूला। तो अब यहाँ पे जब x minus 1 लिख रहे हैं तो ये तो x minus 1/2 ही होगा, क्योंकि जितना लिखा है उतना ही टर्म है उसमें, और ब्रैकेट में a plus l होगा तो a के जगह पे आप 1 लिख लो, आप प्लस लास्ट टर्म जो है वो आप x minus 1 लिख लो, क्योंकि x minus 1 तक का सम है, और ये बराबर होगा x S 49 को तो आप लिख ही सकते हो 49/2 और ब्रैकेट में First term plus last term, तो फर्स्ट टर्म आपका 1 है और लास्ट टर्म आपका 49 है, ठीक है। और माइनस एस एक्स को क्या लिख सकते हो, x by 2 और ब्रैकेट में x by 2 और ब्रैकेट में first term plus last term, तो x तक का देखो है ना, एस एक्स लिखे हो तो एक्स एक्स यहाँ तक है, तो फर्स्ट टर्म आपका 1 मिलेगा और लास्ट टर्म आपका x मिलेगा, बस। इसलिए हम बोल रहे थे कि इस क्वेश्चन का वर्ड्स में ज़्यादा प्रॉब्लम है, बनाने में बन जाएगा तुरंत, है ना। अब ये क्या कर सकते हो, ये 1 से 1 कट जाएगा, तो यानी कि आपका क्या आ जाए x minus 1 by 2 into यहाँ से x आएगा, ठीक है, और is equal to ये कटेगा नहीं लेकिन ये हो जाएगा 50, तो 50 2 से कट सकता है, तो वो काट देंगे हम, ठीक है, वो काट देंगे हम, तो कितना हो जाएगा ये 25 गुने 49 और माइनस ये हो जाएगा आपका x by 2 into x plus 1, ठीक है। तो अब आपको इसको सॉल्व करना है, तो इस वाली क्वांटिटी को बराबर के इधर लेके आ जाओ, ये पहले से ही है, और इसका गुना भी कर दो, तो गुना करोगे तो कितना हो जाएगा ये x square minus x by 2, और उधर से खींच रहे हो तो ये माइनस जो है वो प्लस में हो जाएगा, और गुना करके ही लिखो डायरेक्ट, तो x में x का गुना होगा तो एक्स स्क्वायर, फिर x का 1 में होगा तो plus x divided by 2, और बराबर की इधर जो होगा वो 25 गुने 49 होगा, है ना। तो यहाँ तक हो गया। अब एलसीएम वगैरह लेके आगे हम प्रोसीड करेंगे, तो यहाँ तक आप पहले प्रिंट कर लीजिए, फिर बताते हैं आपको आगे। अब देखिए ये दोनों का अगर एलसीएम लिया जाए तो 2 आएगा, और जब एलसीएम अगर सेम है तो सिंपल जोड़ सकते हैं, यानी x square minus x plus x square plus x, है ना, x square plus x is equal to लिख सकते हैं हम लोग 25 इंटू 49। अब ये एक्स एक्स कट जाएगा तो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर बन जाएगा 2x square, तो 2x square by 2 equal to 25 into 49, तो ये 2 से 2 भी कट गया। तो अब यहाँ से x का जो वैल्यू आएगा वो plus minus under root 25 into 49 बनेगा, तो 25 से बाहर आ जाएगा 5 प्लस माइनस, और ये आ जाएगा 7, ये x, तो x का वैल्यू आपका 7 5 35, जो माइनस 35 होगा, एगो x बराबर होगा 35, उसमें से ये रिजेक्ट किया जाएगा। अब कहोगे सर काहे रिजेक्ट करेंगे, तो बाबू हाउस नंबर जो है वो कहाँ से कहाँ तक लिखा गया है, because house number जो है 1 से 49 नंबर तक लिखा गया, तो उसमें माइनस 35 थोड़ी आएगा, because house number from 1 to 49, ठीक है। तो इसीलिए जो x consider होगा वो होगा x बराबर 35। तो ये बोला था ना कि एक वैल्यू जरूर एग्जिस्ट करता है जो हाउस नंबर था, है ना, जो एक हाउस नंबर पे एक नंबर है वो एक ऐसा नंबर जरूर उसके बीच में एग्जिस्ट करता है जिसके पहले वाले जितने भी हाउस हैं उनके नंबर्स का सम, प्रेसेडिंग वाले जो हाउस नंबर है उनके नंबर का सम इस हाउस को फॉलो करने वाले, यानी कि इसको आगे वाले, इसके आगे वाले जितने भी हैं फॉलो करने वाले, उनके हाउस नंबर के सम के बराबर होगा। तो वही x बराबर 35 है। तो 35 एक ऐसा संख्या है इस 1 से लेकर 49 तक में जिसके पहले का सम और 35 के बाद वाले का सम के बराबर होगा। आप जोड़ के देख सकते हो, दोनों एपी है, है ना, दोनों एपी आप जोड़ो के देख लो। उसके पहले आप लिखोगे तो ये लिखोगे 1 से लेके 35 तक, यानी कि आपको 34 तक जोड़ना होगा, यानी 1 + 2 + 3 + 4 प्लस करके 34 तक जोड़ना होगा। और अगर इसके बाद करोगे तो ये 34 35 नंबर पे है तो ये 36 से लो होगा, यानी कि 36 + 37 + 38 + 49 तक जोड़ना होगा। नंबर ऑफ टर्म्स गिन लेना कितना है, निश्चित रूप से वो दोनों बराबर ही आएंगे। ठीक है, thank you so much.